तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम समीकरण को हल करना सीखेंगे। यहाँ पर एक समीकरण दिया गया है जिसका हम हल ज्ञात करना सीखेंगे। तो देखिए हमारा क्वेश्चन क्या है और इसको काफ़ी आसान तरीके से हम सॉल्व करेंगे। इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपके सामने कोई भी इस टाइप का क्वेश्चन आता है या किसी भी प्रकार का समीकरण हल करने वाला क्वेश्चन आता है ना, तो आप उसको काफ़ी आसान तरीके से सॉल्व कर पाएंगे इस वीडियो को देखने के बाद। और इस वीडियो में जो भी आसान तरीका बताया जाएगा ना, उसको समझने के बाद। तो देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया गया है। तो हमारा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, देखिए एक्स प्लस वन बाटा में क्या है टू एक्स प्लस थ्री और बराबर में तीन बटे आठ दिया गया है। हमको क्या करना है, हल ज्ञात करना है, यानी इसको हमको सॉल्व करना है। और हमको क्या ज्ञात करना है, जो भी इसमें चर संख्या जैसे एक्स या वाई जो भी होता है ना, वो हमारा चर संख्या होता है जिसका मान हमेशा बदलता रहता है, यानी एक्स या वाई की जगह पर कुछ भी हो सकता है, समझ रहे हैं ना। तो वही हमारा चर संख्या होता है। और समीकरणों को सॉल्व करने के बाद चर संख्या जो होता है ना, उसी का मान हमारा ज्ञात होता है अंत में। अब देखिए यहाँ पर चर संख्या क्या है, एक्स है, तो हमको एक्स का ही मान ज्ञात करना है इसको सॉल्व करने के बाद। तो अब देखिए सॉल्व करने का नियम क्या है, तो नियम यह है कि जब भी आपको इस टाइप के क्वेश्चन दिखे, जैसे कि बराबर के लेफ्ट साइड में यहाँ पर भी बाटा में संख्या है एक्स प्लस वन और बाटा में टू एक्स प्लस थ्री। अब देखिए बराबर के राइट में भी यहाँ पर तीन के बाटा में है आठ, यानी यहाँ भी बाटा में संख्या है और इधर भी बाटा में संख्या है। तो जब बराबर के लेफ्ट और बराबर के राइट दोनों तरफ बाटा में संख्याएं हो तो समीकरण हल करने के लिए आपको तिरछा तिरछी गुना करना है, यानी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन क्या करना है, यहाँ पर गुना कर देना है। तो सबसे पहले इस आठ का गुना करेंगे एक्स प्लस वन में, तो यहाँ पर आठ है ना, तो लिखेंगे सबसे पहले आठ और कोष्ठ में ये वाला एक्स प्लस वन, चूँकि एक्स प्लस वन का गुना करना है आठ में या आठ का गुना करना है एक्स प्लस वन में। अब देखिए बराबर है तो बराबर। अब इस तीन का गुना करेंगे इस टू एक्स प्लस थ्री में, तो ये तीन है तो सबसे पहले तीन लिखेंगे और कोष्ठ में क्या है टू एक्स प्लस थ्री, तो यहाँ पर भी हम टू एक्स और प्लस थ्री जो है लिख देंगे। अब देखिए हम गुना करेंगे, गुना कैसे करेंगे, यहाँ पर देखिए इस आठ का गुना करना है, यानी इस कोष्ठ का मतलब होता है गुना, यानी इस आठ का गुना करेंगे एक्स और प्लस वन में, यानी एक्स में भी गुना करेंगे और प्लस वन में भी गुना करेंगे। तो जब इस आठ का गुना करेंगे एक्स में तो यहाँ पर आपका हो जाएगा आठ एक्स, क्या हो जाएगा आठ एक्स। अब देखिए प्लस है तो प्लस, अब आठ का गुना करेंगे एक में तो यहाँ पर आपका हो जाएगा आठ। अब देखिए बराबर है तो यहाँ पर भी बराबर लिखेंगे। अब देखिए इस तीन का गुना करना है टू एक्स में, जब तीन का गुना करेंगे इस दो में तो तीन दूनी का हो जाएगा आपका छः, और एक्स है तो यहाँ पर भी हम एक्स लगा देंगे। उसके बाद प्लस है और यहाँ पर भी तीन के पहले कुछ भी नहीं तो प्लस है, तो प्लस तीन का गुना करेंगे प्लस तीन में तो तीन तरीका हो जाएगा आपका नौ और प्लस प्लस होता है प्लस, यानी प्लस का यहाँ पर हो जाएगा नौ। अब देखिए यहाँ पर आठ एक्स प्लस आठ और बराबर में छः एक्स प्लस नौ हो गया। हमको निकालना है एक्स का मान, तो हम क्या करेंगे, जो भी एक्स वाला टर्म है ना उसको एक तरफ करेंगे और जो बिना एक्स वाला है ना इसको एक तरफ करेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस छः के साथ क्या लगा है, एक्स लगा है, और यहाँ पर आठ के साथ एक्स लगा है। तो सबसे पहले आठ एक्स जो है ना यहाँ पर हमको लिखना होगा। अब देखिए बराबर राइट में यहाँ पर छः एक्स है, तो ये जो छः एक्स है ना इसके पहले कोई भी चिन्ह है तो प्लस छिपा है। जिस भी संख्या के पहले कोई भी चिन्ह नहीं रहता है ना तो वहाँ पर प्लस छिपा रहता है। तो ये छः एक्स जो है बराबर के राइट में है और प्लस में है, इसको बराबर के लेफ्ट में लाएंगे ना तो माइनस में हो जाएगा, इधर है प्लस में तो इधर आएगा तो माइनस में, यानी यहाँ पर आपका माइनस में छः एक्स हो जाएगा। अब देखिए बराबर है तो बराबर, इधर पहले से नौ है तो यहाँ पर नौ लिखेंगे, और देखिए यहाँ पर प्लस आठ है बराबर के लेफ्ट में, इसको बराबर के राइट में लाएंगे ना तो यहाँ पर आपका माइनस आठ हो गया। यानी जो भी एक्स वाला संख्या उसको एक तरफ मैंने कर दिया और जो बिना एक्स वाला संख्या है ना उसको मैंने एक तरफ कर दिया। अब देखिए यहाँ पर आठ एक्स में से घटाना है छः एक्स, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा दो एक्स, और बराबर में नौ में से घटाएंगे आठ तो यहाँ पर होगा आपका एक। अब देखिए दो एक्स बराबर एक हो गया, हमको एक्स का मान ज्ञात करना है, तो एक्स और दो के बीच में रिलेशन क्या है, तो यहाँ पर गुना का रिलेशन है। तो जब कोई भी संख्या बराबर के लेफ्ट में रहे गुना में रहे, अगर इस संख्या को बराबर के राइट में लाएंगे ना तो भागा में हो जाएगा, यानी एक्स बराबर आपका इधर पहले से एक है और इसके बाटा में ये वाला दो यहाँ पर लग जाएगा, यानी एक्स बराबर एक बटा दो हो गया। और यही इस पहले क्वेश्चन का फाइनल आंसर है। अब ये है हमारा दूसरा नंबर क्वेश्चन जो कि मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसको सॉल्व करने के बाद अगर आपके सामने कोई भी समीकरण हल करने वाला क्वेश्चन आता है ना तो आप उसको काफ़ी आसान तरीका से सॉल्व करेंगे। तो देखिए आसान तरीका क्या है, काफ़ी आसानी से यह भी सॉल्व हो जाएगा। तो देखिए इसमें करना क्या है, यहाँ पर है तीन एक्स प्लस दो और बाटा में है एक्स प्लस पाँच बराबर में क्या है दो बटे तीन है। इसका हमको हल करके जो भी चर संख्या है उसका मान हमको ज्ञात करना है। तो इसमें भी चर संख्या हमारा एक्स ही है, यानी एक्स का ही हमको मान ज्ञात करना है। इस एक्स की जगह पर यहाँ पर वाई भी हो सकता है या जेड या कुछ भी हो सकता है, ए बी सी डी के अक्षर, लेकिन यहाँ पर एक्स है तो एक्स जो है चर संख्या इस, इसी का मान हमको ज्ञात करना है। तो मैंने आपको बताया है कि जब भी समीकरण हल करना हो और बराबर के लेफ्ट साइड में कोई संख्या हो और बाटा में हो और बराबर के राइट में कोई संख्या ये भी बाटा में हो, तो यहाँ पर हम तिरछा तिरछी गुना करेंगे। यानी सबसे पहले इस तीन का गुना करेंगे इन सभी संख्याओं में। तो यहाँ पर तीन है तो हम यहाँ पर लिखेंगे तीन, अब देखिए कोष्ठ में यहाँ पर थ्री एक्स प्लस टू है तो यहाँ पर हम थ्री एक्स और प्लस का टू लिखेंगे, बराबर है तो बराबर। अब देखिए दो का गुना करेंगे सभी संख्या में, तो यहाँ पर दो है तो लिखेंगे दो और कोष्ठ में एक्स प्लस फाइव लिख देंगे, एक्स प्लस फाइव। अब देखिए जब तीन का गुना करेंगे तीन एक्स में तो तीन तरीका हो जाएगा आपका नौ और एक्स है तो एक्स हो जाएगा, प्लस है तो प्लस। तीन का गुना करेंगे दो में तो तीन दूनी हो जाएगा आपका छः, बराबर है तो बराबर। अब देखिए दो का गुना करेंगे एक्स में तो यहाँ पर हो जाएगा आपका दो एक्स, यहाँ पर प्लस है और इसके पहले भी कोई भी चिन्ह है तो प्लस है, तो प्लस प्लस होता है प्लस, और दो का गुना करेंगे पाँच में तो दो पंचा हो जाएगा आपका यहाँ पर दस। अब यहाँ से क्या करेंगे, जो भी एक्स वाला संख्या है उसको एक तरफ करेंगे और जो बिना एक्स वाला है इसको एक तरफ करेंगे। तो यहाँ पर दो के साथ क्या है एक्स है, यहाँ पर नौ के साथ एक्स है और इसमें एक्स नहीं है, इसमें भी एक्स नहीं है। तो इस छः को हम उधर ले जाएंगे और इस दो एक्स को इधर ले जाएंगे, चूँकि इधर है नौ एक्स, तो यहाँ पर लिखेंगे नौ एक्स। अब देखिए यहाँ पर जो दो एक्स है ना ये बराबर के राइट में है और इसके पहले कोई भी चिन्ह है तो प्लस का चिन्ह छिपा है, और जब कोई भी संख्या बराबर के राइट में हो प्लस में हो तो इस संख्या को बराबर के लेफ्ट में लाएंगे ना, तो यहाँ पर आपका माइनस का टू एक्स हो जाएगा, बराबर तो बराबर। इधर पहले से क्या है दस है, यानी प्लस दस है तो प्लस नहीं लिखा जाता है, क्योंकि किसी भी संख्या के पहले कोई भी चिन्ह नहीं रहता है ना तो प्लस ही छिपा रहता है। तो इस दस के पहले मैंने प्लस नहीं लिखा है, लेकिन यहाँ पर प्लस है। अगर माइनस लिखना होता ना तो हम यहाँ पर माइनस लिखते हैं, क्योंकि किसी भी संख्या के पहले अगर कोई भी चिन्ह नहीं है ना तो वहाँ पर माइनस नहीं होता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर प्लस छिपा रहता है। अब देखिए यहाँ पर पहले से दस है और ये प्लस जो छः है बराबर के राइट में आएगा तो यहाँ पर आपका माइनस छः हो जाएगा। अब देखिए नौ एक्स में से घटाना है दो एक्स, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका सात एक्स, सात एक्स हो जाएगा। और देखिए बराबर के राइट में दस में से छः घटाएंगे तो यहाँ पर हो जाएगा आपका चार। अब देखिए हमको एक्स का मान ज्ञात करना है ना, तो एक्स बराबर यहाँ पर पहले से चार है और ये सात जो यहाँ पर गुना में बराबर के राइट में आएगा तो भागा में हो जाएगा, यानी एक्स का जो मान होगा चार बटे सात हो जाएगा। और यही इस दूसरे क्वेश्चन का फाइनल आंसर है। तो दोस्तों I hope कि इस वीडियो के माध्यम से जो भी हमने तरीका बताया इस तरीका को आप समझ गए होंगे। और आने वाले समय में अगर आपके सामने कोई भी इस टाइप का क्वेश्चन आता है या कोई भी समीकरण हल करने वाला क्वेश्चन आता है ना, तो आप उसको काफ़ी आसान तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। तो मेरे दोस्त अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको नई वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आपकी जो भी math की तैयारी हमेशा चलती रहे और आपका math काफ़ी स्ट्रांग हो जाए।